हरे कृष्णा, आज मैं आपके लिए होममेड energy bar की रेसिपी लेकर आई हूँ। बच्चों को energy bar बहुत पसंद आते हैं और हम भी उन्हें लेके दे देते हैं। आपको पता है उसमें होता है आर्टिफिशियल शुगर और पाम ऑयल, जो हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल ख़राब होता है। तो क्यों ना उन्हें घर पर बना के दें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे, इसमें हम दो चम्मच देसी घी डालेंगे और अब इसमें डालेंगे एक Cup Oats. ये रेगुलर Oats हैं और इसको हम दो से तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे। ऐसा करने से जो Oats में हल्का सा फ्लेवर और स्मेल रहती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। अब इसमें डालेंगे एक Cup ही हम नारियल और साथ ही डालेंगे एक चौथाई Cup खसखस के दाने और इन्हें लो फ्लेम पर भून लेंगे। इन सभी चीज़ों का मेज़रमेंट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्राम्स में भी और Cup के हिसाब से भी मिल जाएगा। वैसे मैंने यहाँ पर जैसे बड़ी कटोरी से हर चीज़ नापी है, आप चाहें तो घर की कोई भी छोटी कटोरी या Cup से सारी चीज़ें नाप कर ले सकते हैं। और इन्हें भूनते हुए तकरीबन दो से तीन मिनट हो चुके हैं। बस इन गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन्हें इस परात में निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी मैंने और डाला है और इसमें डालेंगे एक कटोरी बादाम। एक बादाम को मैंने दो से तीन टुकड़ों में यहाँ पर काट लिया है और साथ ही इसमें एक कटोरी ही काजू डाल देंगे। काजू को भी हमने छोटे टुकड़ों में काटा हुआ है और इनको भी लो फ्लेम पर भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक कटोरी ही pumpkin Seeds और एक कटोरी ही Sunflower Seeds. आपको लग रहा होगा कि मैं एक एक करके ड्राई फ्रूट क्यों डाल रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि कोई ड्राई फ्रूट को भूनने में कम समय लगता है और किसी को ज़्यादा लगता है। जैसे pumpkin Seeds और Sunflower Seeds बहुत जल्दी भून जाते हैं, इसलिए हमने इन्हें बाद में डाला है। और बादाम को भूनने में ज़्यादा समय लगता है, इसलिए हमने बादाम सबसे पहले डाले हैं। और लो फ्लेम पर ही आप इन्हें भूनिएगा। आपको पता है बादाम के रोज़ाना सेवन से दिल की सेहत तंदुरुस्त होती है, डायबिटीज़ कंट्रोल में रहता है। और जो काजू होते हैं ना, उस, उसे बोन फॉर हार्ट बोला जाता है, यानी कि हृदय के लिए वरदान होते हैं। और जो pumpkin Seeds हैं वो हमारे वजन घटाने में बहुत मदद करते हैं क्योंकि इसमें फाइबर बहुत होता है। Sunflower Seeds में भी फाइबर बहुत होता है और साथ ही ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को भी बहुत ही हेल्दी रखता है। और बातों ही बातों में ये सारा ड्राई फ्रूट भी यहाँ पर अच्छे से भुन गया है, हल्का सा क्रंची हो गया है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे भी हम इस परात में निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी मैं डाल रही हूँ। अब इसमें ग्राइंड किया हुआ एक किलो खजूर डाल देंगे। खजूर को मैंने यहाँ पर फूड प्रोसेसर में ग्राइंड किया है। अगर आपके पास फूड प्रोसेसर नहीं है तो आप, तो आप इसे ग्राइंडर जार में भी ग्राइंड कर सकते हैं, पर आप उसमें थोड़ा थोड़ा करके डालें और कोशिश करें कि सॉफ्ट वाले खजूर लें। अगर खजूर थोड़े हार्ड हैं तो आप उसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल करके पहले उन्हें सॉफ्ट कर लीजिएगा, उसके बाद इसे ग्राइंड करिएगा। हम इसे भून लेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखेंगे। आप ध्यान रखें कि इस रेसिपी को बनाने के लिए आप गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखें। और ये देखिए जब खजूर यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब हम इसे भी यहाँ पर इस ड्राई फ्रूट में निकाल लेंगे। पहले हम इसे स्पैचुला से ही अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि जो खजूर है अभी काफ़ी गर्म होता है।
अभी हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और जब ये हल्का गुनगुना है तो अब हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और जो खजूर है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें नेचुरल शुगर होती है जिसकी वजह से आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा शुगर, गुड़ या चीनी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है। और साथ ही ये बाइंडिंग का भी काम करती है जिससे सारे ड्राई फ्रूट जो है इसमें अच्छे से बाइंड हो जाते हैं। खजूर में ऐसे बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। ये कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं, हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, साथ ही हमारी हार्ट हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, आंखों से जुड़ी बीमारियों के खतरे को भी कम करते हैं। यानी कि ओवरऑल अगर आप एक भी पीस खा लेते हैं ना तो समझ लीजिए कि आपने अपने बच्चों के लिए कुछ स्पेशल किया है, बहुत अच्छा किया है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने यहाँ पर इसे सारा मिक्स कर लिया है और अब यहाँ पर ये सारा जब अच्छे से मिक्स हो गया है यानी जुड़ गया है, और अगर आपको लगे कि ये नहीं जुड़ रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा खजूर और डाल सकते हैं ग्राइंड करके और भून के, पर मैंने इसमें नहीं डाला है। यहाँ पर मैंने एक ट्रे ले ली है, इसके ऊपर मैंने एक पेपर लगा दिया है। इस पर हम सारा ये मिक्सचर इस तरीके से निकाल देंगे और इसे पहले हम हाथ से या फिर स्पैचुला से अच्छे से प्रेस करके बिल्कुल इवन कर देंगे। हाथ से ही हो पाएगा, स्पैचुला वगैरह से सही से नहीं हो पाएगा। तो बस अब हमने ये देखिए इसे बिल्कुल इवन कर दिया है। और अब इसे गार्निश करने के लिए आप चाहें तो चोको चिप्स डाल दीजिए या फिर मैं यहाँ पर क्रैनबेरीज डाल रही हूँ। वो इसे डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, इसलिए डाला है क्योंकि बच्चों को ये चीज़ें बहुत पसंद आती हैं, बस इसलिए डाली है गार्निश के लिए। और अब इसे ऊपर से अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि ये चीज़ें इसके अंदर अच्छे से सेट हो जाएंगी। अब इसे रूम टेम्परेचर पर आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए या फिर आप इसे फ्रिज में रखकर 10 मिनट के लिए सेट होने दीजिए ताकि अच्छे से सेट हो जाएगा। और जब ये सेट हो गया है तो हम इसे छोटे पीसेज में इस तरीके से कट कर लेंगे। और लीजिए, हमारे बहुत ही टेस्टी होममेड energy bar बन करके तैयार है। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं और ये रूम टेम्परेचर पर भी ख़राब नहीं होंगे। फिर भी मैं आपको कहूँगी कि आप इसे फ्रिज में रखिएगा और ये छः महीने तक भी बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। इसमें सिर्फ खजूर है और ड्राई फ्रूट्स हैं, तो इसलिए इसमें ख़राब होने वाली कोई भी चीज़ नहीं है। पर फिर भी हमने इतनी मेहनत और इतनी लागत इस पर लगाई है, मैं इसे फ्रिज में ही रखना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। I hope कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।